Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay चोपड़ा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, Rajasthan स्टेट की ऑफलाइन counseling चल रही है और आज फर्स्ट डे को Rajasthan स्टेट की 2000 रैंक तक के स्टूडेंट को बुलाया गया था, लेकिन किसी कारणवश 1700 स्टेट रैंक के बच्चों की ही counseling हो सकी है। और ये Rajasthan में पहली बार हुआ है कि 1700 रैंक तक जिस कैंडिडेट के 11,415 रैंक है, 624 मार्क्स हैं, उसमें सारे पुराने कॉलेज की सीटें खत्म हो चुकी हैं। यानी अभी जो आप ये Seat Matrix देख रहे हैं, ये लास्ट का Seat Matrix है 11,415 रैंक तक का। इसमें सारे पुराने कॉलेज में seat खत्म हो चुकी हैं। और जो आज ये counseling थी वो ओबीसी, यूआर और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के कैंडिडेट्स की थी। इसके बाद में एससी एसटी के कैंडिडेट्स की counseling बाद में है, यानी कि 25 और 26 को है। तो इन कैंडिडेट्स को 2000 रैंक तक जो सीटें मिली हैं, यानी कि 2000 रैंक का तक तो counseling हुई नहीं है, लेकिन 1700 रैंक तक जो सीटें मिली हैं उसमें पुरानी कॉलेजों की सारी सीटें इसमें ख़त्म हो चुकी हैं। अभी इसमें बाड़मेर और डूंगरपुर, इसके अलावा चार नए कॉलेजेस की seat ही बची हैं। ये जो आप Seat Matrix देख रहे हैं, ये आज की counseling एंड होने के बाद लास्ट जो Seat Matrix बचा है वो है इसमें 1700 रैंक तक, 1700 state rank, 11,415 all India rank, जिसके 624 मार्क्स हैं, वहां तक की counseling अभी हो चुकी है। अभी ये बाकी counseling कल यानी 24 नवंबर 22 को होगी और इसमें बचे हुए कैंडिडेट्स को seat Allot की जाएगी। Rajasthan स्टेट की ये second round की counseling में ऐसा पहली बार हुआ है कि इतनी ज़्यादा कट ऑफ गई है, नहीं तो आज तक ऐसा नहीं हुआ है कि all india quota और Rajasthan की कट ऑफ में इतना डिफरेंस आया हो। हालांकि डिफरेंस पहले भी आता रहा है, पहले भी Rajasthan की cut off all india quota से ज़्यादा जाती थी, लेकिन इतनी ज़्यादा देखने को नहीं मिली है। मैंने Seat Matrix आते ही सभी कैंडिडेट को इसमें आगाह कर दिया था कि ये Rajasthan के लिए अच्छे संकेत नहीं हैं। Rajasthan के कैंडिडेट को ऑल इंडिया में पार्टिसिपेट करना चाहिए, वहाँ से seat लेनी चाहिए और वहाँ ज्वाइन करना चाहिए, और उसमें वही बात सच साबित हो गई। मैंने पहले कभी इस साल Rajasthan की second round की कट ऑफ प्रेडिक्ट नहीं की, क्योंकि मेरे को इस बात का Idea था कि ये कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा जाने वाली है, इसलिए मैंने कभी second round की कट ऑफ प्रेडिक्ट नहीं की कि इतनी कट ऑफ जा सकती है इसकी। क्योंकि अगर मैं second round की कट ऑफ प्रेडिक्ट करता तो काफ़ी सारे कैंडिडेट्स को ये सच नहीं लगता और उसमें फिर कमेंट्स वगैरह ठीक नहीं आते। तो ये बहुत ही पहली बार ऐसा हुआ है कि Rajasthan में इतनी ज़्यादा कट ऑफ, पुरानी कॉलेजों की कट ऑफ जो गई है 11,415, ये काफ़ी ज़्यादा चली गई है। यूआर, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए अभी अलॉटमेंट हुआ है। बाकी S C, S T, M B C, S T A category का अलॉटमेंट होना बाकी है। तो ये जो Seat Matrix आप बची हुई देख रहे हैं, इनका अलॉटमेंट 24 नवंबर 22 को होगा। तो इसमें ये कट ऑफ काफ़ी ज़्यादा जाने की पॉसिबिलिटी है और आप ये देख ही रहे हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में। कल फिर आपसे मुलाकात होगी, फिर हम आपको बताएंगे कि क्या रहा second राउंड का second डे का result. मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद।